नीतीश कुमार के जनता दरबार का मजाक ना बने, इसके लिए जो लाइव हो रहा है और लाइव में उधर से जो नीतीश कुमार की वहां बैठे फरियादियों की, अधिकारियों की आवाज आती थी, उस आवाज को ही गायब कर दिया गया है। जो आवाज उधर से आता था, लोगों को लाइव में सुनाई पड़ता था, उस आवाज को म्यूट कर दिया जा रहा है। और ऐसी खबरें अभी मीडिया में चल रही है, सोशल मीडिया पर चर्चा हो रही है कि बार-बार जो ये जनता दरबार में नीतीश कुमार के अधिकारी या वहाँ पे जो फरियादी आते थे, नीतीश के कामों को लेकर बात करते थे और उसके बाद सरकार की जो फजीहत होती थी और नीतीश कुमार अपने अधिकारियों से बात कर रहे हैं, कुछ ऐसी स्थिति पैदा हो जाती थी कि सरकार की किरकिरी होती थी। इसीलिए जानबूझकर ऐसा जो आवाज़ है उसको म्यूट कर दिया जा रहा है। खास तौर पर ये म्यूट तब हो रहा है जब नीतीश कुमार किसी अधिकारी से फ़ोन पर बात कर रहे हैं या किसी अपने अधिकारी को निर्देश दे रहे हैं, उस वक्त लाइव में अचानक से आवाज़ Mute हो जा रहा है और उसके बाद फिर आवाज़ आ रहा है, जा रहा है। अब जनता दरबार के लाइव में ये आवाज़ म्यूट करने का क्या मामला है, विस्तार से इसके बारे में वीडियो में आगे चर्चा करेंगे। पर उससे पहले नमस्कार, जनता जंक्शन देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। नीतीश कुमार का जनता दरबार हर सोमवार को सुबह सुबह लगता है और जिस प्रकार से इसका फॉर्मेट है कि नीतीश कुमार फरियादियों से बात करते हैं, बिहार भर से अलग-अलग जो जिले हैं, अलग-अलग स्थान से फरियादी आते हैं और यहाँ पे पहुँचते हैं और नीतीश कुमार उनसे जो बातचीत करते हैं, वहाँ पे जो अधिकारी मौजूद रहते हैं उनको जो निर्देश देते हैं, इन सारे चीज़ों का लाइव प्रसारण होता है। Facebook के माध्यम से इन सभी चीज़ों का लाइव प्रसारण होता है। जो बिहार सरकार का आईपीआरडी डिपार्टमेंट है उसके द्वारा ये सारा लाइव किया जाता है और इस चीज़ों में नीतीश कुमार जो भी बोलते हैं, जो निर्देश दिया जाता है, हर चीज़ स्पष्ट तौर पर अभी तक सुनाई देते रहता है। अब इसमें हो क्या रहा था, जैसे पिछले ही बार तीन लगभग तीन सप्ताह बाद, काफ़ी एक लंबे अंतराल के बाद नीतीश कुमार फिर से जनता दरबार करते हैं। और पिछले सप्ताह होता क्या है कि एक किशनगंज से एक फरियादी आता है, उसका एक पुराना केस था, काफ़ी समय से इसके बारे में वो इसकी कंप्लेन कर रहा था, इसके बारे में एक बार और पहले फरियाद लेकर आ चुका था, इसको लेकर और फरियाद जनता दरबार में नीतीश के सामने पहले से भी कई केसेस ऐसे पहुंचे हुए थे और उसी केस के बारे में वो फिर से बात करता है। अब नीतीश कुमार इसको काफ़ी, इस पर उनको गुस्सा आता है या कह ले उनको चिढ़ मचती है कि बार बार ऐसा ही जो फरियाद आ रहा है, ऐसा ही कंप्लेन आ रहा है और इस पर वो अपने अधिकारियों को कहते हैं कि बार बार ऐसा कंप्लेन क्यों आ रहा है, इस चीज़ को मैंने पहले भी कहा है कि इसका समाधान निकाला जाए, इसको ठीक किया जाए। इसके बाद वो एक और अधिकारी को फ़ोन करते हैं और ये सारा मामला सामान्य प्रशासन विभाग का था, गृह विभाग के अंतर्गत था। अब नीतीश कुमार कहते हैं कि जो इसके अधिकारी हैं उसको फ़ोन लगाया जाए। अब जो वहाँ पे अधिकारी जिनको फ़ोन लगाने का काम होता है वो विजय चौधरी को फ़ोन लगा देते हैं।
अब नीतीश कुमार को फ़ोन दिया जाता है, वो बात करते हैं तो उधर से विजय चौधरी की आवाज़ आती है। हम नीतीश कुमार आवाज़ को पहचान लेते हैं, उधर से विजय चौधरी भी हंस रहे हैं कि मामला कुछ और है और वो तिल मिलाकर नीतीश कुमार गुस्से में उनसे पूछते हैं कि क्या इसी इस विभाग के यही मंत्री हैं, जो मतलब कि गृह विभाग है उसके मंत्री विजय चौधरी है, जबकि गृह विभाग के मंत्री गृह विभाग खुद नीतीश कुमार के पास है। इसके पहले एक और मामला आया था जब नीतीश कुमार अपने अधिकारी को निर्देश दे रहे थे और सामने वाला अधिकारी फ़ोन चलाने में व्यस्त था। नीतीश कुमार बार बार कह रहे थे, वो नीतीश कुमार की तरफ ध्यान ही नहीं दे रहा था, उसका ध्यान फ़ोन में था और नीतीश कुमार उस समय इतना आग बबूला हो गए, इतना गुस्से हो गए कि उनको डांटना पड़ा था कि आप लोग केवल ध्यान ही नहीं देते हैं, जब देखो तब आप लोग फ़ोन चलाते रहते हैं, सारा दिमाग आपका फ़ोन में ही घुसा रहता है। और ऐसे ऐसे तमाम चीज़ें हमेशा लाइव में सुनने को मिलती थी। कई बार ऐसी शिकायत आती थी कि आके जो कोई फरियादी है सुना रहा है कि आपके अधिकारी आपका बात ही नहीं मानते हैं, वो कहते हैं कि जो करना है कह लो, जाओ मुख्यमंत्री से कहना है कह लो, कोई डर उनके पास नहीं है। और ये सारी चीज़ें जो लाइव के माध्यम से जनता तक पहुंचती थी, इसका वीडियो काट काट कर खूब वायरल किया जाता था। और इसी चीज़ को लेकर अब कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार की जो और उनके सरकार की जो किरकिरी हो रही थी, खूब मजाक बन रहा था, इसको लेकर अब सरकार की तरफ से या नीतीश कुमार के जो लाइव करने वाले जो लोग हैं, जो टीम है, उनके तरफ से ये खास व्यवस्था कर दिया गया है। हालांकि हम इसकी पुष्टि नहीं करते हैं, ऐसे सोशल मीडिया पर चर्चा हो रही है, ऐसे मीडिया में चर्चा हो रही है। और इसी चीज़ को लेकर कि जानबूझकर जब नीतीश कुमार अधिकारियों से बातचीत कर रहे हैं, वो कुछ निर्देश दे रहे हैं, तो इसमें कोई फजीहत ना हो, कोई ऐसी स्थिति ना बने कि लोग इसका मजाक उड़ाने लगे, हास्य हास्यास्पद स्थिति ना पैदा हो, इसके लिए जानबूझकर वो अधिकारी जो है वो Mute कर रहे हैं। अब इसके पीछे का क्या मामला है, ये जानबूझकर है या कोई टेक्निकल फॉल्ट के चलते ऐसा हो रहा है, अब इसके बारे में तो अगर आगे कोई अपडेट आएगा तो हम उसे आप तक पहुंचाएंगे। बाकी आप लोगों को क्या लगता है, ये जानबूझकर किया जा रहा था या कोई टेक्निकल फॉल्ट हो सकता है? अपनी प्रतिक्रिया आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। जनता जंक्शन देख रहे थे आप, बहुत बहुत धन्यवाद।